Hello dear children, how are you all? I hope you are hale and hearty. And today in this video we are going to discuss a topic जो आप सबको लगता है कि बड़ा मुश्किल है, बाहर से आता है, पढ़ा हुआ नहीं होता, समझ ही नहीं आता क्या करें क्या ना करें, और बहुत सारे बच्चे अटेम्प्ट ही नहीं करते और अटेम्प्ट करते हैं तो गलत। तो चलिए आज इस डर को दूर किया जाए और डिस्कस किया जाए वही टॉपिक जो हमारा सेक्शन ए के अंदर फर्स्ट क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है, अनसीन पैसेज रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि अनसीन पैसेज में हमें कैसे सॉल्व करना चाहिए, उसको कैसे उसको समझना चाहिए, कितने टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं रेगुलरली पेपर में, और हम कुछ सॉल्व भी करेंगे बोर्ड में आए हुए क्लास टेंथ के और ट्वेल्थ के अनसीन पैसेजेस, जिससे आपको पता चल जाएगा कि अनसीन पैसेजेस किस तरीके से आते हैं और उनको कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए। बहुत सारी टिप्स हैं आपके लिए, बहुत सारी ट्रिक्स हैं, तो डरने की तो कोई भी बात नहीं है। अनसीन पैसेजेस इस वीडियो को देखने के बाद होंगे आपकी मुट्ठी में, and you will surely secure full marks in unseen passages after watching this video. तो बने रहिए मेरे साथ, शुरू करते हैं unseen passage reading comprehension with me, Pooja Sharma, lecturer in English, government senior secondary school Parnala, block Bahadurgarh, district Jhajjar. तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले कॉन्सेप्ट देखते हैं, आखिर होते क्या है अनसीन पैसेजेस। तो आप ध्यान से सुने मेरी बात। श्री राम अयोध्या के राजा थे, वे राजा दशरथ के पुत्र थे। उनकी पत्नी का नाम सीता था और वे चौदह वर्ष के लिए वनवास गए थे। तो बच्चों इस तरह की कुछ भी अनसीन पैसेज में कुछ भी आपके पास आ सकता है और फिर पूछा जाएगा उसे क्वेश्चन। जैसे मैं पूछूं श्री राम किसके पुत्र थे, तो ये तो पैसेज जो मैंने अभी बताया तो हिंदी में था, आप इजीली बता दोगे कि राजा दशरथ के पुत्र थे, श्री राम राजा दशरथ के पुत्र थे, और ये हो गया बिल्कुल ठीक। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ होती है जब ये अनसीन पैसेज आ जाता है इंग्लिश में। तो इंग्लिश में बड़ा डर लगता है कि इंग्लिश में अब अनसीन पैसेज को कैसे सॉल्व किया जाए। तो बच्चों जितना इजी आपके लिए अभी ये हिंदी वाला था ना सॉल्व करने के लिए, वीडियो देखने के बाद वैसा ही इंग्लिश वाला भी हो जाएगा सॉल्व करने के लिए। कैसे होगा, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बच्चों इसके नाम पर ही ध्यान देते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। रीडिंग तो आपको सबको पता है पढ़ना। कॉम्प्रिहेंशन वर्ड क्या होता है, ये कॉम्प्रिहेंड वर्ड से बना है, जिसका मतलब होता है get the meaning of something, किसी का मीनिंग पता करना। You have to read the passage carefully and understand it. तो आपको करना क्या है, जो भी अनसीन, अनसीन मीन्स जो पहले देखा ना गया हो, ये बुक से नहीं आता, बाहर से आता है ना, हमने पहले कभी नहीं पढ़ा होता, ऐसा होता है, तो बिना देखा हुआ होता है ये हम सब के लिए। तो अनसीन पैसेज को हमें पहले रीड करना है केयरफुली, बहुत ही ध्यान से, और उसे समझना है, कॉम्प्रीहेंड करना है, क्योंकि हमारा टॉपिक ही है रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन।
It will check your intellect and your cognitive skills. तो बच्चों, ये जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होते हैं या अनसीन पैसेजेस होते हैं, ये आपकी बुद्धि का परीक्षण करेंगे, आपकी कॉग्निटिव स्किल्स का परीक्षण करेंगे कि आप कितना समझ पाते हैं किसी चीज़ को। बच्चों, different types of questions asked in unseen passages. Unseen passages के अंदर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं, वो मैंने आपके लिए यहाँ पर बाइफर्केट कर दिए हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आमतौर पर अनसीन पैसेज में पूछे जाते हैं। सबसे पहला है बच्चों सिंपल इंटेरोगेटिव क्वेश्चन। आमतौर पर सिंपल सा कोई भी इंटेरोगेटिव क्वेश्चन जो पूछा जाता है, जैसे हमने शुरू में जब कॉन्सेप्ट पढ़ा था, हमने वो श्री रामचंद्र जी वाला जो हमने, अ, पैसेज किया था उसमें था ना, श्री रामचंद्र जी किसके पुत्र थे, तो वे राजा दशरथ के पुत्र थे। तो ये हो गया सिंपल इंटेरोगेटिव क्वेश्चन। तो एक तो आते हैं यही सिंपल इंटेरोगेटिव क्वेश्चंस। दूसरे कौन से होते हैं बच्चों, सेम वर्ड्स और अपोजिट वर्ड्स। कई बार पूछा जाता है एग्जाम के अंदर अनसीन पैसेज में कि कोई भी वर्ड दे दिया जाता है कि इसका सेम वर्ड या सिनोनिम, समान मीनिंग वाला शब्द ऊपर है उसे छाटिए, या फिर इसका अपोजिट वर्ड ऊपर से छाटिए। ठीक है, same word, synonym, opposite word, antonym, विलोम शब्द हम हिंदी में बोलते हैं, तो ये भी छाटने के लिए हमारे पास आ जाते हैं। थर्ड पे आप देखिए टाइटल, शीर्षक। हमारे पास इलेवन ट्वेल्थ में नोट मेकिंग जब होती है उसमें शीर्षक टाइटल तो बनाना आता ही है जब भी हम नोट मेकिंग करते हैं, तो टाइटल बनाने के लिए भी एक, अ, just give the suitable title to the passage, एक शीर्षक दें, हेडिंग दें इस पैसेज को। अगला है बच्चों टर्म, फ्रेज, मीनिंग। किसी भी फ्रेज, फ्रेज क्या होती है, एक या दो वर्ड्स का समूह हो जाता है, उसका मीनिंग बताना है, फ्रेज का मीनिंग बताना है, ये भी पूछा जाता है। और फिर बच्चों कई बार आता है sentence formation from a word. Passage में से ही आपको कोई वर्ड दे दिया जाता है और आपको खुद उसको अपने सेंटेंस में तब्दील करना होता है, उसका सेंटेंस क्रिएट करना होता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस अनसीन पैसेज के अंदर पूछे जाते हैं। Simple interrogative questions, same words, synonyms, opposite words, antonyms, title, term और phrase meaning and sentence formation from a word. तो इसी तरह के क्वेश्चंस हमेशा अनसीन पैसेजेस में पूछे जाते हैं। अब आपको ये क्लियर है कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे आपसे अनसीन पैसेजेस के अंदर। बच्चों ये अनसीन पैसेजेस केवल हमारे नाइन टू ट्वेल्थ के सिलेबस में नहीं है, आप जब भी कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे हमेशा इंग्लिश पूछी जाती है और उसमें अनसीन पैसेज तो आता ही है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है, आखिर तक देखिए ताकि आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। अब बच्चों हम करेंगे स्टेप्स, आखिर अनसीन पैसेज को सॉल्व कैसे किया जाए, उसे अटेम्प्ट कैसे किया जाए। तो देखिए सबसे पहले आप जो मैंने पिक लगाई है उसे देखिए। Section A reading skills, maximum marks 9। Question 1, read the passage given below and answer the questions that follow. Read the passage given below, passage को पढ़ें और मैं आपको यही कहूँगी कि पैसेज को ना पढ़ें, सबसे पहले आप क्वेश्चन को पढ़ें, फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़ें जो आपसे पूछा गया है, पैसेज को उसके बाद पढ़ें, ठीक है। तो हमारा पहला स्टेप क्या होगा? Read the question one carefully, ठीक है, समझ गए ना। हमें पहले पैसेज पे जाना ही नहीं है, हमें सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन पे जाना है और उसको रीड करना है कि आखिर हमसे पूछा क्या जा रहा है, और उसको हमें दिमाग में रखते हुए पैसेज को पढ़ना है। समझ गए ना बच्चों आप सब स्टेप वन। इसमें तो लिखा हुआ है रीड the passage carefully, लेकिन हमें उल्टा करना है। पहले हमें पैसेज नहीं पढ़ना, हमें क्वेश्चन वन को पढ़ना है, उसको समझना है कि पूछा क्या गया है और उसको दिमाग में रखते हुए हमें फिर रीड करना है पैसेज को। तो हमारा स्टेप वन क्या रहेगा? Read the question one carefully. पहले प्रश्न को पढ़ लें, बाद में पढ़ें, उसका उत्तर आपको तब मिल जाएगा जब आप प्रश्न अपने दिमाग में सोच लेंगे। आगे चलते हैं बच्चों, step two, understand English in English, no need to make translations. बच्चों इंग्लिश से हमें क्यों डर लगता है? क्योंकि बहुत सारे वर्ड्स ऐसे हैं जिसका मीनिंग हमें नहीं पता, और बहुत सारे हिंदी के वर्ड्स ऐसे हैं जिनको हम इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं कर सकते। तो आखिर ये ट्रांसलेशन हमें करनी ही क्यों है? अनसीन पैसेज में ट्रांसलेशन, प्रॉपर ट्रांसलेशन की कोई भी नीड नहीं है। इंग्लिश को हमें इंग्लिश में ही समझना है, उसको हिंदी में ये नहीं कि हर एक चीज़ का वर्ड का मीनिंग हमें पता होगा ही होगा, कोई ज़रूरी नहीं है, मीनिंग आने का कोई मतलब नहीं है। हमें उसको कॉम्प्रिहेंड करना है, बस समझना है। बहुत सारे वर्ड्स हैं बच्चों इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर, तुम्हें पता है बहुत ज़्यादा वर्ड्स हैं, वोकेबलरी बहुत ज़्यादा है, तो सबके मीनिंग तो सबको पता हो ऐसा तो हो भी नहीं सकता ना। तो कोई बात नहीं, हम इंग्लिश को इंग्लिश में ही समझेंगे। एग्जाम्पल देखिए मैं क्या बता रही हूँ आपके, उससे क्लियर हो जाएगा। नेहा नोज टेलीपैथी, ये लाइन आई। नेहा का मतलब हमें पता है एक लड़की का नाम है। नोज हमने देख लिया सिंपल प्रेजेंट टेंस है, जानता है जानती है, ये मीनिंग हो गया इसका। टेलीपैथी वर्ड आ गया बच्चों। अब टेलीपैथी का मतलब तो नहीं पता, नहीं पता ना, तो क्या करना है टेलीपैथी को, क्या मतलब इसका पता करने के क्या करना है? नो, हम इसको ऐसे ले लेंगे, नेहा टेलीपैथी जानती है, हो गया ना टेलीपैथी। अब मान लो क्वेश्चन ही पूछा गया तुमसे उसी में पैसेज में, who knows telepathy, तो हमें टेलीपैथी से क्या करना है? हमारे पास आंसर है नेहा नोज टेलीपैथी, समझ गए ना। तो don't lose confidence if you don't know the meaning of any word. कोई ज़रूरत नहीं है कि मैं मीनिंग आए ही आए, हमें इंग्लिश को इंग्लिश में समझना है। ज़रूरी नहीं है कि हमें पर्टिकुलर वर्ड का मीनिंग आए, हम उस पूरी लाइन को पढ़ के भी अकॉर्डिंग टू लाइन उसका मीनिंग निकाल सकते हैं। समझ होनी चाहिए हमारे अंदर, कॉम्प्रिहेंशन होनी चाहिए हमारे अंदर। तो स्टेप टू रहेगा understand English in English, no need to make translations. Step third, do smart work. Questions are always in sequence, so find answers of questions in sequence. बच्चों मुझे 11 साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते और मैंने बहुत सारे अनसीन पैसेजेस देखे हैं। हर सेट के अंदर चार चार सेट आते हैं आपके पास बोर्ड के अंदर, तो मैंने बहुत सारे अनसीन पैसेजेस आज तक पढ़े हुए हैं और उनको देखकर मैंने यही निष्कर्ष निकाला है कि जो सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना पैसेज के, वो सीक्वेंस में होते हैं, एक क्रम के अंदर होते हैं। जैसे कि कैसे क्रम, फॉर एग्जाम्पल देखिए, you will get the answer of question 1 in paragraph 1 और 2 and after that question 2, then 3 and so on. यानी कि पहले प्रश्न का उत्तर हमें ऊपर ही मिल जाएगा फर्स्ट या सेकंड पैराग्राफ में। जब हमें वो मिल जाएगा उसके बाद ही हमारे पास क्वेश्चन 2 का आंसर आएगा, उसके बाद ही क्वेश्चन 3 का आंसर आएगा, उसके बाद ही 4 का, उसके बाद ही 5 का। ऐसे ही सीक्वेंस में ही आते हैं बच्चों। कभी भी ये नहीं आता कि क्वेश्चन 1 लास्ट में उसका आंसर है, नो, क्वेश्चन 1 का उत्तर सबसे पहले ही मिलेगा, फिर क्वेश्चन 2 का मिलेगा, फिर 3, 4, 5 एंड सो ऑन। तो हमें उनको सॉल्व भी इसी तरीके से करना है। क्वेश्चन 1 को मान लो हमने सॉल्व कर दिया और मान लो हमें 3 का आंसर मिल गया, तो आप ध्यान रखें 2 बीच में ही मिलेगा हमें, ऊपर नीचे कहीं नहीं जाएगा, वो 1 और 3 के बीच में ही मिलेगा। तो सीक्वेंस में होते हैं क्वेश्चंस और उनके आंसर्स भी मिलेंगे सीक्वेंस में ही। सो स्मार्ट वर्क हमें करना है, स्मार्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सीक्वेंस में और सीक्वेंस में ही स्मार्टली हमें उनके आंसर्स ढूंढने हैं। So do smart work, questions are always in a sequence, so find answers of questions in sequence. क्रम में ही मिलेंगे और क्रम में ही हमें उन्हें ढूंढना है। अब बच्चों आते हैं स्टेप 4 पे, जो मैंने बताया था ना शुरू में, एक टाइप का क्वेश्चन की अपोजिट वर्ड्स, एंटोनिम्स और सेम वर्ड्स, सिनोनिम्स पूछे जाते हैं, तो उनको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए, attempt these questions in last. Actually ना अपने वाले जो एग्जाम में नाइन टू ट्वेल्व में लास्ट में ही आते हैं, ये 1 टू 3 पे नहीं आते, 4 5 पे ही आते हैं। लेकिन आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाएंगे तो शुरू में आ जाते हैं अपोजिट वर्ड और सिनोनिम्स एंटोनिम्स छांटने के लिए, तो कंफ्यूज मत होना, इनको लास्ट में अटेम्प्ट करना। पहले आपको शुरू के जो सिंपल इंटेरोगेटिव क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको आप सॉल्व कर लें, समझ लें। जितने आप उनको ढूंढेंगे ना 3-4 क्वेश्चंस को, आपकी समझ विकसित हो जाएगी, कॉम्प्रीहेंड आप कर लेंगे उस पैसेज को। फिर आप आएंगे लास्ट में किस पर, एंटोनिम्स एंड सिनोनिम्स पर, opposite words and same words पर। Don't lose heart if you don't know the meaning. अब बच्चों मैंने बताया था इतनी वास्ट वोकेबलरी है, बच्चों इंग्लिश टीचर्स को भी मीनिंग नहीं पता होते कई बार, हमें भी डिक्शनरी में से देखने पड़ते हैं, ठीक है। तो कोई भी परफेक्ट नहीं होता बच्चों, तो कोई भी अगर मीनिंग हमें नहीं आता है तो ये नहीं कि हमें होए कुछ नहीं आता, इंग्लिश नहीं आती, ये भी नहीं आता, ऐसा नहीं करना है हमें। We no need to lose our heart. अब हम ना दिल पे काबू रखना है कि कोई बात नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं, सबको नहीं आती, नो बडी is perfect, आप सबको पता है। And if you don't know the meaning, just find out how the word is used in the line. अब बच्चों मीनिंग मैंने बता दिया नहीं आते हैं सबको, तो कोई बात नहीं, आपको क्या करना है, Just find out how the word is used in the line. हमें ये पता लगाना है कि इस वर्ड को कैसे इस्तेमाल किया हुआ है सेंटेंस के अंदर, कैसे यूज़ किया हुआ है, ठीक है, उसको किस तरह से राइटर ने यूज़ किया है, इस्तेमाल किया है, उसके ऊपर ध्यान देना है। और एक क्लू भी है मेरे पास आपके लिए यहाँ पर। अधिकतर बच्चों जब एंटोनिम सिनोनिम छांटने आते हैं तो आप ध्यान दीजिएगा 95% ये क्लू चलता है कि अगर ईडी फॉर्म में आपसे कुछ पूछा गया है, ठीक है, वो ईडी फॉर्म में ही ऊपर मिलेगा, यानी कि we to मिलेगी we to में ही। और आईएनजी से मान लो कोई सिंगिंग हैप्पीली, तो वो हैप्पीली एल वाई में ही मिलेगा ऊपर और सिंगिंग I N G में ही ऊपर मिलेगा, ठीक है। ये क्लू है, 95% ये क्लू चल भी जाते हैं। ये, ये आप लगा लीजिए मेरी ट्रिक है आपके लिए, अगर आपको नहीं आता है तो आप इस तरह से इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें देखना है कि उस वर्ड का यूज़ कैसे हुआ है, इस्तेमाल कैसे हुआ है। बाकी सारी लाइन का मीनिंग हमें अगर पता चल रहा है तो हम तरीका देख सकते हैं कि इसका मीनिंग शायद यही होगा, ठीक है। और क्लू मैंने आपको बता ही दिया, अगर सिंपल प्रेजेंट में है वो वर्ड तो ऊपर सिंपल प्रेजेंट में ही मिलेगा, सिंपल पास्ट में है तो ऊपर ईडी लगा हुआ है तो सिंपल पास्ट में ही मिलेगा, अगर आईएनजी फॉर्म में है तो आईएनजी फॉर्म में ही ऊपर ढूंढिए आप उसको, और अगर एल वाई है एडवर्ब के रूप में है तो एल वाई के रूप में ही ऊपर मिलेगा। तो ये क्लू है जो कि 95% हमारा ठीक हो जाता है। और बच्चों एक और क्लू है, most difficult word in the line can be the word. बच्चों most difficult word in the line, line के अंदर कोई ऐसा वर्ड है जो आपको समझ नहीं आ रहा इसका मीनिंग क्या है, तो हो सकता है वही वो मीनिंग हो जो उन आपसे पूछा गया है ऑपोजिट में या सिनोनिम में। तो ये भी एक तरह की ट्रिकी है, इसको आप अप्लाई कर सकते हैं जब आप बिल्कुल वो हो जाए कि इसका नहीं पता चल रहा हमें, तो आप इन क्लूज को यूज़ करेंगे कि ईडी वर्ड ईडी में मिलेगा, सिंपल प्रेजेंट यानी कि एस सी एस वाला एस सी एस में मिलेगा, I N G form वाला I N G form में मिलेगा और एल वाई फॉर्म वाला एल वाई में ही मिलेगा। और साथ में कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो most difficult word in the line can be the word, ठीक है। तो ये आपकी सॉल्व हो गई है। Opposite words, antonyms and same words, synonyms को हम कैसे सॉल्व करेंगे, हमें इनको लास्ट में अटेम्प्ट करना है। पहले पूरा पैसेज को अच्छे से रीड करके उसे समझ लेना है और फिर हमें क्लू भी लगाने हैं E D I N G L Y, और नहीं पता चल रहा तो हमें ये देखना है कि उस वर्ड का इस्तेमाल कैसे हुआ है, यूज़ कैसे हुआ है। और हो सकता है कि मोस्ट डिफिकल्ट वर्ड जो भी है लाइन के अंदर वही वो वर्ड हो जो पूछा गया हो। अब बच्चों आते हैं स्टेप फाइव पर, टाइटल। इलेवन ट्वेल्थ में बच्चों एक पर्टिकुलर टॉपिक आता है नोट मेकिंग, उसमें भी आपके पॉइंट काम आएगा टाइटल के बारे में। और अनसीन पैसेजेस में भी नाइन टू ट्वेल्थ और आप बाहर भी अगर देंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स तो उसमें भी टाइटल पूछा जाता है, give a suitable title to the passage. Note making में तो पक्का ही आता है ये, तो उसको कैसे करेंगे? सबसे पहले टाइटल क्या होता है बच्चों? शीर्षक। जैसे हम इतने सारे पाठ पढ़ते हैं, हमारे पास एक शीर्षक होता है पाठ का। पाठ का शीर्षक क्या बेटा एक लाइन होती है पूरी लंबी? नो, नहीं होती ना एक लाइन। मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है पूरी पूरी लाइन लिख देते हैं टाइटल के अंदर। शीर्षक हेडिंग है बच्चों वो।
एक, दो या मैक्सिमम तीन वर्ड्स लगा लो आप, पूरी पूरी लाइन थोड़ा ना बच्चों टाइटल होगी, तो एक, दो या तीन वर्ड्स ही होंगे टाइटल, उससे ज़्यादा नहीं होंगे। Not a complete sentence, कभी भी ये गलती मत करें जो बहुत सारे बच्चे करते हैं। पूरी पूरी लाइन कभी भी एक टाइटल नहीं होता, एक, दो या तीन शब्द मैक्सिमम एक टाइटल होता है, शीर्षक बनेगा। और वो किस बारे में बनेगा, कैसे हमें देना है, about theme of the passage, पूरे पैसेज को पढ़ें, किसके बारे में बात हो रही है, मेन मुद्दा क्या है, किसके इर्द गिर्द पूरी बात चल रही है, वो एक, दो या तीन वर्ड्स के अंदर ही हमारा टाइटल बनेगा। मोस्ट ऑफ the time बच्चों किसी करेक्टर के बारे में या पर्सनैलिटी के बारे में भी आते हैं, बहुत सारे आते हैं ऐसे पैसेजेस मैंने देखे हैं। तो जैसे अभी पिछली बार टेंथ में मैंने आप यहाँ पर सॉल्व भी किया है, गुरु गोविंद सिंह के बारे में आया हुआ था। तो बच्चों अगर किसी पर्सनैलिटी के ऊपर है, किसी व्यक्ति के ऊपर है, करेक्टर के ऊपर है, तो वही उसका नाम भी टाइटल का जो है, वो टाइटल बन जाएगा पैसेज का, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हमें ये देखना है कि मेन मुद्दा क्या है पैसेज के अंदर, किसके चारों ओर बात घूम रही है, किस बारे में हम बात कर रहे हैं, वो एक, दो या तीन शब्दों के अंदर हमारा टाइटल बन जाएगा। ये पॉइंट आपको नोट मेकिंग में भी ज़रूर काम आएगा, तो आप टाइटल इसी तरह से बनाएं। और बहुत सारे बच्चे जो गलती करते हैं आगे से बिल्कुल भी ना करें, पूरा पूरा सेंटेंस कभी भी टाइटल नहीं होता, इसको आप ध्यान रखें। तो बच्चों अब मैंने आपको बता दी है सारे के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स, तो चलिए अब कुछ सॉल्व भी करके देख लेते हैं ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि आपको सब कुछ समझ में आया है या नहीं। अब देखिए बच्चों शुरू करते हैं। Read the passage given below and answer the questions that follow. About one in five of all, आ, मैंने गलती कर दी ना शुरू में ही। मैंने स्टेप वन क्या बताया था आपको कि हमें सीधा पैसेज नहीं पढ़ना, हमें पहले करना है रीड क्वेश्चन वन, ठीक है। तो यहाँ पर ये गलती मत करना, सबसे पहले पैसेज नहीं पढ़ेंगे हम, हम पहले क्वेश्चन वन को पढ़ लेंगे और समझ लेंगे हमसे पूछा क्या जा रहा है, और फिर उसको माइंड में रखते हुए हम पढ़ेंगे पैसेज को, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। First question is the Buddha means A Gautam the Buddha, B Siddhartha the Buddha, C Siddhartha Gautam the Buddha और डी द एनलाइटेंड वन। तो चलिए हमने क्वेश्चन पढ़ लिया है, अब पढ़ते हैं। About 1 in 5 of all the people in the world follow the teachings of the Buddha, who lived about 2600 years ago. He was born in 563 BC. The Buddha is a title, not a name. बच्चों यहाँ तक तो मेरे को कोई नहीं मिला कि इसका मीनिंग क्या है। द बुद्धा का मीनिंग पूछा गया था ना, यहाँ तक तो मेरा कोई आंसर नहीं आया। आगे देखते हैं। It means the enlightened one और the one who knows. अब देखिए बच्चों, मुझे मेरे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर मिल गया है। और ये जो हम पेपर सॉल्व कर रहे हैं ये पिछले ही साल का ट्वेल्थ का सेट ए का पेपर है जो हम सॉल्व कर रहे हैं, 2019-20 का पिछले ही साल का है ए सेट का। तो बच्चों मुझे देखो मिल गया answer. The Buddha means Gautam the Buddha no, Siddhartha the Buddha no, Siddhartha Gautam the Buddha no, it is D the enlightened one. देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है The enlightened one. तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब हम क्या करेंगे, क्या आगे पैसेज पढ़ेंगे? नो, हम पहले अगला क्वेश्चन रीड कर लेंगे। देखिए, the real name of Buddha was Siddharth Gautam Shakya the enlightened one. Buddha का रियल नेम क्या था? Siddharth Gautam Shakya the enlightened one. अब हम इसको ध्यान में रखते हुए आगे पढ़ेंगे। The Buddha's real name was Siddharth. बड़े बच्चों, ये तो बहुत आसान था। अगले ही लाइन में हमारा आंसर आ गया कि बुद्धा का रियल नेम क्या था? This is Siddharth. तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन ठीक हो जाएगा? ए, सिद्धार्थ। ठीक है, अब तक समझ गए ना आप? आसान है कि नहीं बताइए? इजी है ना? जरूर मुझे बताना कैसा लगा आपको ये बाद में देखकर। Who was Channa? A Prince Siddharth charioteer, B the chief of Gautam clan, C a Shakya king in northern India, D a cook in the king's palace. तो बच्चों, एक चन्ना नाम का व्यक्ति है, वो कौन था? आगे देखते हैं हम, इसमें है क्या। हमने सिद्धार्थ तक पढ़ लिया था। He was son of a Shakya king in northern India. He and his family were all Hindus and belong to the Gautam clan. अब बच्चों, यहाँ तक तो उस व्यक्ति का कोई भी जिक्र नहीं आया। हम आगे चलते हैं, देखते हैं। अबाउट वन इन, ये वही है बच्चों, यहाँ से हम पढ़ेंगे Gautam Siddharth. Gautam Siddharth was brought up in luxury. He lived in his father's palace and saw nothing of the outside world until he was a young man. Then one day, accompanied by his charioteer Channa, बच्चों मिल गया ना, तो ये कौन था? His charioteer, उसका रथ चलाने वाला। तो देखो ये उत्तर कहाँ मिल रहा है हमें? ए में ही मिल गया बच्चों, प्रिंस सिद्धार्थ चैरिएटर। आगे चलते हैं। Prince Siddharth went round the city. On his way he saw some sights that he had never seen before. लेकिन उससे पहले हम रीड कर लेते हैं अपना fourth question. Prince Siddharth knew nothing of until he was a young man. A luxuries and joys of life, B the life outside his father's palace, C the life inside his father's palace, और D anything inside and outside the palace. Siddharth Gautam को कुछ भी नहीं पता था जब तक वो जवान थे। किस बारे में नहीं पता था अब हम देखेंगे। Prince Siddharth went round the city. On his way he saw some sights that he had never seen before. First he saw a man who was very old and bent with age. Then he saw a man who was suffering from a terrible disease, possibly leprosy. And then he saw a dead man who was being taken to the cremation ground. These sights made Prince very sad. बच्चों यहाँ पर तो इसमें कोई उत्तर नहीं है, हम थोड़ा पीछे चलेंगे अब। Gautam Siddharth was brought up in luxury. He lived in his father's palace and saw nothing. अब देखो बच्चों यहाँ पर saw nothing of the outside world.
Nothing of the outside world. अब ये देखते हैं, luxuries and joys of life, no, the life outside his father's palace, यही हमारा आंसर है बच्चों, B, the life outside his father's palace. तो विद this देखो कितना आसान रहा हमारे लिए, हमने बहुत ईजिली पिछले साल का ट्वेल्थ का सेट ए कंप्लीट कर लिया है गौतम बुद्धा के बारे में। अगर बच्चों इसका टाइटल आ जाता तो क्या लिखते? द बुद्धा लिख सकते थे, है ना, द बुद्धा, क्योंकि किस पूरा का पूरा पैसेज किसके बारे में है? द बुद्धा। चलिए आगे चलते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। ये मैंने क्लास टेंथ से लिया है, लास्ट ईयर का है सेट ए। तो चलिए इसमें मैंने सही से लगाई है स्लाइड, पहले हमें क्वेश्चन ही पढ़ना है। Who was Guru Gobind Singh? तो चलिए देखते हैं। Guru Gobind Singh the last of ten Sikh gurus was a great son of India. बच्चों पहली ही लाइन में हमारा पहला आंसर मिल गया है। देखिए, who was Guru Gobind Singh? Guru Gobind Singh the last of ten Sikh gurus was a great son of India. ये हम लिख देंगे, हमारे को फुल मार्क्स मिल जाएँगे। Second, what are the rare contribution of Guru Gobind Singh to India? उन्होंने क्या क्या योगदान दिया वो देखना है। देखना बच्चों, एक और मैं तुम्हें ट्रिक दे रही हूँ यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर एक थोड़ा सा बड़ा सा वर्ड क्या यूज हुआ है, ये कॉन्ट्रीब्यूशन। तो ना जहाँ पर कॉन्ट्रीब्यूशन वर्ड आएगा ना, कुछ वहीं आसपास हमारा आंसर भी आ जाएगा। देखते हैं ट्रिक काम करती है कि नहीं। He led India to sublime heights of glory. He brought about moral resurgence and created order out of disorderly social condition. He was multifaceted personality. He was a poet, soldier, statesman, leader and true socialist all in all. He put life into the dying social order by giving it a wholly new outlook. He was a practical socialist who founded a social order based on fraternity, equality and love. In him were combined the spiritual vision, unmatched organizing capacity, and a gift of politic institution and insight. Such a rare combination of qualities would inspire the most downtrodden people to look forward to an optimistic future. तो बच्चों यहाँ पर तो मैंने पूरा पढ़ लिया, हम दोबारा पढ़ेंगे। What are the rare contribution of Guru Gobind Singh to India? यहाँ पर बच्चों ये ट्रिक काम नहीं की, मेरे पास कॉन्ट्रीब्यूशन वर्ड कहीं भी नहीं आया, लेकिन कोई बात नहीं, मेरा उत्तर मुझे मिल गया, फर्स्ट के बाद ही था। He brought about moral resurgence, इसका मतलब क्या होता है? पुनरुत्थान, and created order out of disorderly social condition. तो बच्चों जो मैंने सीक्वेंस वाली बात बताई थी वो यहाँ पर चल गई। क्वेश्चन वन का आंसर जहाँ था उसके बाद ही हमें क्वेश्चन टू का आंसर मिल गया। लेकिन आप मेरे इस पॉइंट को भी ध्यान रखें, ये जो इस तरह के वर्ड यूज होते हैं ना वो भी हमें मिल जाते हैं और उनके अनुसार भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगला देखते हैं बच्चों, why does the author call him a multifaceted personality? क्यों ऑथर ने कहा है उनको बहुमुखी प्रतिभा का धनी? अब देखो ये देखो ये देखो ये मिल गया ना मेरा ट्रिक यहाँ पर काम आपके लिए कर गई। ये रहा मल्टीफैसेटेड पर्सनैलिटी। तो कैसे था बच्चों, यहाँ से हम आंसर ले लेंगे। He was a multifaceted personality. बहुमुखी प्रतिभा क्या क्या थी? He was a poet, Soldier, statesman, leader and a true socialist all in one. ये हमारा हो गया आंसर थर्ड। और देखो वही क्लू काम कर गया, वही वर्ड हमें मिल गया। आगे चलते हैं fourth, why has he been called a practical socialist. अब बच्चों इस वर्ड पे ध्यान देंगे हम, प्रैक्टिकल सोशलिस्ट देखते हैं कहाँ पर है। ये देखो बच्चों, ये रहा practical socialist. He was a practical socialist who founded a social order based on fraternity, equality and love. In him were In him were combined the spiritual vision and unmatched organizing capacity and a gift of politic institution and insight. अब बच्चों लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। What qualities of Guru Gobind Singh inspired the most downtrodden people to look forward to an optimistic future? बच्चों देखो अपना फोर्थ का आंसर तो ये था ना, he was a practical socialist who founded a social order based on fraternity, equality and love. उसके बाद बच्चों अपना लास्ट आंसर शुरू हो जाएगा। In him were combined the spiritual vision, unmatched organizing capacity and gift of politic institution and insight. Such a rare combination of qualities would inspire the most downtrodden, देखो वही वर्ड आ गया ना, people to look forward to an optimistic future. तो विद this हमने ये वाला भी कंप्लीट कर लिया है। एक और लेते हैं बच्चों एग्जाम्पल थर्ड, ये है फिर से ट्वेल्थ क्लास का है शायद। फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं हम। Today there is no part of the world that is dash unknown, unexplored, both A and B, neither A nor B. बच्चों पहले इनकी ओर ध्यान दें, इन ऑप्शन की ओर। बोथ ए एंड बी मतलब दोनों ठीक है, ए भी ठीक है, बी भी ठीक है। नीदर ए और बी मतलब ना तो ये ठीक है ना ये ठीक है, दोनों ही गलत हैं। तो ये कई बार आते हैं बोथ ए एंड बी और नीदर ए और बी। तो बच्चों देखो पहले ये दो वर्ड क्या होते हैं, अननोन जिसका पता ना हो, अनएक्सप्लोर्ड जिसको सर्च ना किया गया हो, दोनों के मीनिंग लगभग लगभग सेम है, ठीक है। और जब भी बच्चों इस तरह के क्वेश्चन आ जाए ना बोथ वाले वाले, तो क्लू है बच्चों ये कि उनमें वही ठीक होता है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान रखें। अब चलते हैं, देखते हैं क्या है question. Today we know about each and every part of the world. There is no land or sea that is not known. देखो बच्चों, not known. Man has explored every corner, यानी कि इसका आंसर हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है, बोथ ए एंड बी। कैसे? Today there is no part of the world that is unknown and unexplored. सबको, सबका सबको पता है, सब कुछ खोजा जा चुका है। तो answer is C, both A and B. आगे बढ़ते हैं। To begin with man lived, शुरू शुरू में आदमी कहाँ रहा? In caves, in forests, in small houses, in little villages. देखते हैं कहाँ रहा। Man has explored every corner of the world and he knows all the ways and routes from anywhere to everywhere in the world. He can reach from one place to other as safely, easily and quickly as he likes. He has maps to guide him and fastest means of transport to carry him. बच्चों यहाँ पर तो मेरा आंसर कहीं भी नहीं आया, कहाँ रहता था वो पहले। आगे चलते हैं। But for ages most of the world was unknown to men. To begin with he lived in caves. आ गया ना हमारा आंसर। तो answer A is correct. To begin with man lived in caves.
आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले। The early man used to offer prayers and sacrifices to gods because early man ना प्रेयर प्रार्थना करता था भगवान के और भगवान के लिए सेक्रीफाइसेस करता था, बलि देता था। क्यों देता था ये पूछा गया है, पढ़ते हैं। To begin with he lived in caves, then he came out of caves and started making homes in little corners of forests or behind the hills. He was afraid of wild animals and also of the clouds and winds. He offered prayers and sacrifices to gods who he thought controlled the clouds and the winds. यानी कि इसका आंसर आएगा gods control the clouds and the winds. अब देखते हैं ये ऑप्शन है क्या। He was afraid of the clouds and the winds. He thoughts God control the clouds and the winds. बच्चों मुझे आगे ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। बी इज एब्सोल्युटली करेक्ट, क्योंकि हमें सेम लाइन पैसेज के अंदर देखिए यहाँ पर मिल गई थी, control the clouds and the winds. अब अगला फोर्थ क्वेश्चन पढ़ते हैं। What did the early explorers do? जो जिन्होंने खो, खो, खोजबीन करना शुरू किया, जैसे क्रिस्टोफर कोलंबस वगैरह थे, उन्होंने शुरुआत में क्या किया, पहला स्टेप क्या था? They went in boats on rivers, they went in big ships across the seas, they went farther and farther into the sea, they used steamships in place of boats. So देखते हैं क्या किया, अपने पैसेज पर वापस आते हैं। But slowly through long centuries man began to explore the lay beyond their caves, hills and forests where they had their homes. They went in their boats first on the rivers. तो बच्चों सबसे पहले उन्होंने क्या किया, बोट्स में गए। हमारा पहला ऑप्शन ही बिल्कुल ठीक है, they went in boats on the rivers. ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमने इसको पूरे को कंप्लीट कर लिया है और I think आपको बहुत कुछ क्लियर हो गया होगा। और भी बहुत कुछ क्लियर करने के लिए मेरे पास एक पैसेज है जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, आप उसको सॉल्व करके अपने अपने इंग्लिश टीचर्स को भेज सकते हैं ताकि आप इसको अच्छे से रिवाइज कर लें किन किन स्टेप से हमने इसको सॉल्व करना है। तो मैं पढ़ देती हूँ आपके लिए। First question, how can we make our life meaningful? Second, what is it that motivates our deeds? अब हम पैसेज पढ़ेंगे। To make our life a meaningful one we need to mind our thoughts. देखो बच्चों, फर्स्ट का आंसर पहले ही आ चुका है, मैं नहीं बताऊंगी क्या आपको ढूंढना है। For our thoughts are the foundations, the inspiration and the motivating power of our deeds. We create our entire world by the way we think. Thoughts are the causes and the conditions are the effects. Our circumstances and conditions are not dictated by the world outside. It, it is the world inside us that creates the outside. Self-awareness comes from the mind, which means the soul. Mind is a sum total of the state consciousness, grouped under thought, will and feeling. Besides self-consciousness, we have the power to choose and think. Krishna says, no man resteth a moment inactive. Even when inactive on the bodily plane, we are all the time acting on the thought plane. Therefore, if we observe ourselves, we can easily mold our thoughts. If our thoughts are pure and noble, naturally, actions follow the same.
बच्चों थर्ड क्वेश्चन रहेगा, what constitutes our state of consciousness? And the fourth one is how can we mould our thoughts. तो आप देख रहे हैं पूरा का पूरा जो हमारा पैसेज था थॉट्स के बारे में था। अगर इसका टाइटल पूछा जाता तो थॉट प्रोसेस या कोई भी इस तरह का वर्ड हम यूज़ कर सकते थे। तो I hope सब कुछ क्लियर हो गया होगा। मैंने आपको जो पांच स्टेप बताए हैं आप उनका ध्यान रखेंगे और उनके अकॉर्डिंग ही अनसीन पैसेज को सॉल्व करेंगे और I hope आप सब बहुत अच्छे मार्क्स सिक्योर करेंगे Unseen Passage Reading Comprehension के अंदर। Thank you so much for watching. This presentation was made by Pooja Sharma, lecturer in English, Government Senior Secondary School, Parnala, Block Bahadurgarh, District Jhajjar. Take care children. See you next video.
मत नहीं था।